मसीह में सभी भाई बहनों को जय मसीह की। आज जिस वचन का हम अध्ययन करने जा रहे हैं वो वचन फिलिप्पियों चैप्टर टू वर्स थर्टीन से लिया गया है। क्योंकि वह परमेश्वर ही है जो तुम पर काम करता है और उसकी भलाई के लिए करता है। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, ये वचन हमें बताता है कि क्या आपने कभी अपनी बुरी आदतों को छोड़ने की कोशिश की है? हालेलुया। आपने शायद पाया होगा कि जब आपने इसे अपनी इच्छा शक्ति से रोकने की कोशिश की तो वो सुधार अपने जीवन में कुछ समय के लिए देखा होगा और फिर आप उसी आदतों में आप वापस लौट जाते हैं। हालेलुया। इससे बुरी बात यह है कि आप उसी आदतों में अपने आप को टिका हुआ पाते हैं, क्योंकि ये इसलिए हुआ, परिवर्तन अस्थायी थे, क्योंकि ये सब आप कर रहे थे। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, एक चर्च का सदस्य जो धूम्रपान करने वाला था, उसका ये मानना था कि इच्छा शक्ति के साथ अपना धूम्रपान करना छोड़ सकता है। हालेलुया। उसका मानना था अगर कोई इच्छा है तो एक ही रास्ता है, लेकिन उसे पता चला कि इच्छा शक्ति के साथ वह एक या दो सप्ताह के लिए धूम्रपान करना बंद कर सकता है और फिर से वह उन्हीं आदतों के प्रति झुक जाएगा। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, जब उसने अपना जीवन परमेश्वर के रूप में बदल दिया और परमेश्वर की कृपा और वचनों के बारे में जाना, तो उसने परमेश्वर से कहा कि मुझे एहसास है, मुझे भरोसा है कि मैं अपनी इच्छा शक्ति से धूम्रपान नहीं रोक सकता, मैं नहीं कर सकता, लेकिन हे मेरे प्रभु, हे मेरे गुरु, आप मेरी आदत को तोड़ सकते हैं, आप मेरी आदत को बदल सकते हैं। हालेलुया। जब हर बार वो धूम्रपान करता था तब वो वही यही कहता था, प्रभु मैं धूम्रपान करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मैं नहीं कर सकता, मुझे अपने प्रभु पर भरोसा है। वह यही कहता था, मैं यीशु के लहू में लहू में अभी भी धर्मी जन हूँ। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, एक वर्ष में जो उसने प्रभु से प्रार्थनाएं की, उसके कारण उसकी सारी बुरी आदतें उसके अंदर से गायब हो गई। जब उससे पूछा गया कि उसके जीवन में ये परिवर्तन कैसे हुआ, वो अपने जीवन में कैसे सफल हुआ, इस आदमी की धूम्रपान करने की इच्छा हमेशा के लिए समाप्त हो गई थी, क्योंकि ये सच्चा परिवर्तन था। हालेलुया।
मसीह में भाई बहनों, जब हम अपने जीवन में प्रभु की कृपा को प्राप्त करते हैं तो पिता परमेश्वर आपके कार्यों को बाहरी रूप से नहीं बल्कि आत्मिक रूप से बदलता है। बाइबल हमें बताती है कि परमेश्वर हमारे जीवन में इच्छा और कार्य करने की क्षमता दोनों देने के कार्य कर सकता है। ये ईश्वर है जो पुराने को हटा देता है और हमें नया बना देता है। प्रेज the Lord. प्रभु ने हमें आंतरिक शक्ति दी है, आत्मिक शक्ति दी है कि बुरी आदतों को हम अपने से बाहर फेंक दें। प्रेज the Lord. मसीह में भाई बहनों, इस ये वचन हमें बताता है, ये सुसमाचार हमें समझाता है कि जो हम नहीं कर सकते हैं उन कामों के लिए प्रभु का आशीर्वाद और कृपा मांगे। हम कह सकते हैं कि प्रभु मैं नहीं कर सकता, लेकिन आप सब कुछ कर सकते हैं। वो बदलाव आपके जीवन में थोड़े समय के लिए नहीं, वो बदलाव आपके जीवन में स्थायी होगा। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, अब हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। सुबह से लेकर शाम तक प्रभु ने हमें संभाले रखा, उसके लिए धन्यवाद देते हैं। परिवार के और आस पड़ोस के सब लोग अपने जीवन में सुरक्षित हैं पिता परमेश्वर, उसके लिए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर को धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं। हे पिता परमेश्वर, आप हमारे जीवन के मालिक हैं पिता परमेश्वर। इस शाम में पिता परमेश्वर धन्यवाद के साथ आपके चरणों में आते हैं। जितने भी हमें सुनते हैं पिता परमेश्वर, हमारे साथ प्रार्थना करने बैठे हैं पिता परमेश्वर, उन सब घरों को पिता परमेश्वर तेरे हाथों में सौंप देती हूँ पिता परमेश्वर। उन घरों को पिता परमेश्वर तेरे, तेरे नाम से बरकतें और आशीषें मिले पिता परमेश्वर, क्योंकि आप बरकतें और आशीष देने वाले पिता परमेश्वर हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर, इनके घर में दुख तकलीफ परेशानी है पिता परमेश्वर, तो सारी परेशानियां दुख तकलीफ इसी समय इनके घरों से बाहर जाने पाए, इनसे दूर होने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। हर बात के लिए हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हमारा जीवन संभालने के लिए धन्यवाद देते हैं। हम हर समय यहोवा को धन्यवाद कहते हैं। अपने मुख से हमेशा प्रभु की बढ़ाई करें और निरंतर उसकी स्तुति और आराधना करते रहें। हमारा प्रभु अडिग और उसके वचन सच्चे हैं। हम अपना जीवन प्रभु के वचनों के अनुसार बिताएं। हम प्रार्थना करते हैं मसीह में भाई बहन, हम हमेशा प्रभु के वचनों पर अटल रहें और पिता परमेश्वर के अनुसार अपने जीवन को बिताएं। हालेलुया पिता परमेश्वर। प्रभु जैसे हमें पहले संभालते थे वैसे भी अभी भी संभालेंगे। प्रभु की दया और करुणा सदा की है। आप प्रभु की शांति आपके साथ बनी रहे। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, मैं वचनों बच्चों के लिए प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर, प्रभु बच्चों को मजबूत बनाए ताकि वह हर बीमारी हर वायरस से उनका बचाव हो सके। पढ़ाई लिखाई में बच्चों की मदद कर पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर उन्हें ज्ञान और बुद्धि से भर दे पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर इस बदलते मौसम में उसकी र, उनकी रक्षा कर पिता परमेश्वर। बुरी आदत और बुरे दो, दोस्तों से दूर रख पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर ये प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। आपकी तारीफ हो पिता परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर उन सब लोगों को आपके चरणों में लेकर आती हूँ जो अपने भविष्य को लेकर पिता परमेश्वर बहुत अधिक चिंतित हैं पिता परमेश्वर कि आने वाले समय में वो क्या करेंगे, अपने जीवन का कैसे निर्वाह करेंगे। हे पिता परमेश्वर, सब कुछ पिता परमेश्वर आपने पहले ही योजना बनाई होती है पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर हमें उस निश्चित समय का पिता परमेश्वर वेट करना पड़ता है पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ कि जो भी पिता परमेश्वर ने आपके जीवन में योजनाएं बनाई हैं वो आपकी वो योजनाएं आपके जीवन में कार्य करने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर मैं प्रार्थना करती हूँ लोगों के लिए जिनके जीवन में अशांति है पिता परमेश्वर, उनके जीवन को शांति से भर दे पिता परमेश्वर। वो हर पिता परमेश्वर वो हर भय और डर की आत्मा से बाहर निकले पिता परमेश्वर, क्योंकि हमें पिता परमेश्वर ने डर और भय की आत्मा से नहीं बल्कि संयम और शांति की आत्मा से भरा है। हालेलुया पिता परमेश्वर, हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सब लोगों को अपने सामर्थ्य भरे हाथों में ले ले पिता परमेश्वर, सबकी रक्षा कर, सबको संभाले रख पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना करते हैं हम पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर जितने लोग बीमार हैं पिता परमेश्वर उन सबको पिता परमेश्वर तेरे नाम से चंगाई मिलने पाए पिता परमेश्वर, उन्हें हर बीमारी छोड़ कर जाने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, हर बात के लिए आपको धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। जिन बच्चों की अभी शादी नहीं होने पा रही है पिता परमेश्वर, उनकी शादी में अड़चने आ रही हैं पिता परमेश्वर, वो सब पिता परमेश्वर जो शैतान उनके जीवन में कार्य कर रहा है पिता परमेश्वर, वो सब शैतान के कार्य और अड़चने पिता परमेश्वर उनकी लाइफ से दूर होने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। उनके उनके जीवन में पिता परमेश्वर अच्छे से अच्छा जीवन साथी उन्हें मिले पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। हम प्रार्थना करते हैं कि हम प्रभु के अच्छे दास बने, हम सभी आप आपके वचनों के अनुसार अपना जीवन बिताएं पिता परमेश्वर। तेरे वचनों में बढ़ते जाएं पिता परमेश्वर, तेरे वचनों के प्रति आज्ञाकारी बने रहें पिता परमेश्वर। सब पर अपनी आशीषों भरा हाथ रख, तेरा आशीर्वाद सबको मिलता रहे पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर। मसीह में भाई बहनों, सत्य का ज्ञान आपके पूरे जीवन के अस्तित्व को भर देगा। हालेलुया।
पिता परमेश्वर। प्रभु हमारा जीवित रहने का एकमात्र सहारा है। पिता परमेश्वर ही हमें जीवित रख सकता है। पिता परमेश्वर ही हमारी रक्षा करने वाला पिता परमेश्वर है, क्योंकि पिता परमेश्वर ने अपने वचन में कहा है कि ना तो मैं कभी तुम्हें त्यागूंगा और ना कभी तुम्हें छोड़ूंगा, क्योंकि पिता परमेश्वर अपने धर्मी जन को हमेशा अपने दाहिने हाथ से संभाले रखते हैं। वो उसे अपने पंखों की आड़ में छिपा लेते हैं और हर, हर तरफ से उसकी रक्षा करते हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर का कि आज तक पिता परमेश्वर ने हर वायरस से हमारी रक्षा की है, उसके लिए धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर का। प्रभु के वचन आपके विश्वास का स्रोत हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर। मसीह में भाई बहनों, सब आपको सब, सब सबको पिता परमेश्वर की उदारता मिलती रहे, पिता परमेश्वर का आशीर्वाद मिलता रहे। जो प्रार्थना सुन रहे हैं इस रात में पिता परमेश्वर की रक्षा करें, उन्हें संभाले रखें। कोई भी बीमारी, दुख, तकलीफ इस शाम में, इस रात में उनके नज़दीक ना आने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। उनकी हर ज़रूरत पूरी होने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। मसीह में भाई बहनों, हमारा जीवन प्रभु के वचनों को मानने के लिए और वचनों में दृढ़ता में आगे बढ़ने के लिए हम अपना जीवन जिएं। हालेलुया पिता परमेश्वर। हम अपने परिवार, दोस्तों और प्रियजनों के लिए प्रार्थना करें कि प्रभु के वचनों का पालन करने के लिए वो अपना जीवन जीने की पिता परमेश्वर से कृपा मांगे। हालेलुया पिता परमेश्वर। प्रेज the Lord. धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। हम हमेशा प्रार्थना करते रहें पिता परमेश्वर से, हम निरंतर पिता परमेश्वर की स्तुति और आराधना करते रहें। जिस तरह आज हमने वचन पढ़ा कि जो हम काम नहीं कर सकते हैं वो पिता परमेश्वर वो काम कर सकते हैं। जहाँ पर हमें हमें लगता है, हम प्रभु से कहते हैं कि प्रभु ये नहीं हो सकता है, लेकिन प्रभु सब कुछ कर सकते हैं। प्रभु सब कुछ करने का सामर्थ्य रखते हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर। क्योंकि परमेश्वर ने अपने वचन में, प्रभु ने अपने वचन में कहा है कि जो मनुष्य के लिए संभव है वो मेरे लिए संभव है। हालेलुया पिता परमेश्वर, हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर से निरंतर प्रार्थना करते रहिए, अपनी दृष्टि पिता परमेश्वर की ओर लगाए रखिए, हमेशा प्रार्थना करते रहिए। हालेलुया पिता परमेश्वर। प्रभु प्रभु पर प्रभु कृपा हम, हम प्रभु की कृपा हम पर हमेशा बनी रहे, ये प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद पिता परमेश्वर, धन्यवाद पिता परमेश्वर। प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना हम मांगते हैं प्रभु के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन।